नमस्कार and I welcome to all of you in Global Lookout. दोस्तों रिसेंटली नौ जनवरी को आप लोग को पता होगा कि प्रवासी भारतीय दिवस को सेलिब्रेट किया जाता है। जो इंडियंस बाहर रहते हैं उनका जो कंट्रीब्यूशन है india के डेवलपमेंट में उसको सेलिब्रेट करने के लिए दो साल में एक बार इसको सेलिब्रेट करने के लिए इवेंट ऑर्गेनाइज किया जाता है नौ जनवरी को। और इस बार का ये जो इवेंट था इसका थीम था diaspora reliable partner for Indian progress in Amrit Kaal. दरअसल आप लोग को हो सकता पता होगा कि नौ जनवरी नाइनटीन फिफ्टीन को जो महात्मा गांधी थे वो अफ्रीका से आए थे india में और तब जाके उनने अपना जो पॉलिटिकल कैरियर था, जो फ्रीडम स्ट्रगल था, वो यहाँ से शुरू की थी। तो इसी वजह से इसको नौ जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है और दो हज़ार तीन से ऐसा किया जा रहा है। ये जो इवेंट था ना, इसमें हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने अपने स्टेटमेंट में ये कहा है कि india सिर्फ China plus one ही नहीं बल्कि यूरोप प्लस वन बनने के लिए भी पिच कर रहा है। तो सवाल यहाँ पर ये उठता है कि ये China plus one या फिर यूरोप प्लस वन ये है क्या? तो देखो हुआ क्या है ना कि पिछले तीस सालों में जितनी भी कंपनीज थी, वेस्ट की हो गई चाहे कहीं की भी हो गई, इनने अपने मैन्युफैक्चरिंग प्लांट को लगाने के लिए जो प्रेफरेंस दी है वो china को दी है। ये अपना जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है वो ज्यादातर china में लगाया था इनने पिछले तीस सालों में। क्यों? क्योंकि इसके कुछ रीजन थे। china में दरअसल क्या था कि इनको पूरी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट कम पड़ती थी, वहां पर चीप लेबर अवेलेबल थे, जो स्किल्ड लेबर थे वो अवेलेबल थे। साथ ही साथ चाइनीज गवर्नमेंट ने खुद अपने पॉलिसी के थ्रू काफी ज्यादा एडवांटेज दिया कंपनी को ऐसा करने के लिए। इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में भी china ठीक ठाक डेवलप था और अच्छे से ग्रो कर रहा था। इसके अलावा सबसे बड़ा जो फैक्टर था वो था china की पॉपुलेशन। पॉपुलेशन china की ज्यादा होने की वजह से वहां का जो डोमेस्टिक कंजप्शन था वही बहुत ज्यादा था। इसलिए कंपनीज इस लालच में कि वहां पर अपना मैन्युफैक्चरिंग अगर सेटअप करेंगे तो वहां की जो गवर्नमेंट होगी वो हम लोग को थोड़ा प्रॉफिट देगी और इसी प्रॉफिट के अलावा हम लोग जो अपना सामान है वो भी वहां के लोगों को बेच पाएंगे, इसलिए अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट ये कंपनी लगाती थी china में। लेकिन फिर हाल में क्या हुआ है कि ये जो बिजनेस स्ट्रेटेजी थी कि china में फायदा मिल रहा है इसलिए मैन्युफैक्चरिंग प्लांट वहां पर लगाओ, इस पे काफी ज्यादा डाउट पैदा हो गया। जो कंपनी है इनका मानना है कि सिर्फ एक कंट्री पे डिपेंड रहना अच्छा नहीं है। china में ठीक है अपना इन्वेस्टमेंट रखो, अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट यहाँ पर रहने दो, लेकिन एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट china के बाहर भी कहीं पर होना चाहिए ताकि हम लोग पूरी तरीके से china पे डिपेंडेंट ना हो जाए। इसी स्ट्रेटेजी को कहा जा रहा है China plus one strategy. और सबसे पहले दो हज़ार आठ में यू एस ए और जापान ने इस स्ट्रेटेजी को एडवोकेट किया था कि पूरी तरीके से china पे डिपेंड होना अच्छा नहीं है। उसके बाद दो हज़ार तेरह में China plus one term को कॉइन किया गया। और अगर हाल की हम लोग बात करें, अठारह इकोनॉमीज इंक्लूडिंग india जो है उसने मिलकर फोर पॉइंट रोड मैप तैयार किया है कि जो सप्लाई चेन है उसको लॉन्ग टर्म के लिए और ज्यादा रेजिलिएंट बनाया जाए, उसकी जो कमियां है उसको दूर किया जाए। क्योंकि हुआ क्या है कि हाल के कुछ सालों में देखो ना आप लोग, तो china पे बहुत ज्यादा डिपेंड होने की वजह से पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी पे असर पड़ा है। दरअसल पहले की तरह china जो लो कॉस्ट एडवांटेज ऑफर करता था अब वो उतना है नहीं, और अगर है भी तो बाकी सब फैक्टर्स अगर आप लोग देखें तो वो ज्यादा ओवर पावर कर रहे हैं, यानी कि उनकी वजह से china में प्रोडक्शन करना मुश्किल ज्यादा है बजाय लो कॉस्ट की वजह से आसान होने के। जैसे जैसे china की जो इकोनॉमी ग्रो कर रही है और वहां के लोगों की जो हालत है वो सुधर रही है, जाहिर सी बात है वो जो लो कॉस्ट जॉब है वो प्रेफर करेंगे नहीं, उसे एक्सेप्ट करेंगे नहीं, जिसकी वजह से जो कॉस्ट है लेबर्स का वो भी बढ़ता जा रहा है। इसके अलावा हाल के कुछ न्यूज को अगर हम लोग देखें तो आप लोग को याद होगा कुछ साल पहले अमेरिका china के जो ट्रेड वॉर की न्यूज है वो फ्रंट पेज पे ही छपा करती थी। साथ ही साथ पूरे वेस्ट में और china में एक बहुत ज्यादा ट्रस्ट डेफिशिएंट क्रिएट हुआ है, जिसकी वजह से वेस्ट चाहता है कि वो बहुत ज्यादा डिपेंडेंट ना रहे china पे, क्योंकि उसने देख लिया कि रशिया पे जैसे कि वेस्ट डिपेंडेंट था तो रशिया के यूक्रेन पे अटैक के बाद भी वेस्ट कुछ नहीं कर पा रहा है रशिया के खिलाफ। इसीलिए वेस्ट जो है वो चाहता है कि china पे वो डिपेंड ना रहे बहुत ज्यादा, और एक ट्रस्ट डेफिशिएंट भी बहुत ज्यादा क्रिएट हो गया है china की हाल की एक्टिविटीज की वजह से। इन सब के अलावा china का जो रिसेंट में स्ट्रिक्ट डाटा प्रोटेक्शन लॉ वहां पर लेके आया गया है वो भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम बना हुआ है। लोगों के डाटा से रिलेटेड कानून को लेके काफी ज्यादा सख्ती बरती गई है और इसमें कमियां पाने पे बहुत ज्यादा पेनल्टी भी लगाई जा रही है चाइनीज गवर्नमेंट की तरफ से। इन सब के अलावा आप लोग ने कोविड के जो इम्पैक्ट है china में उसके बारे में भी काफी सुना होगा। china पे बहुत बुरा इम्पैक्ट डाला है कोविड ने, और क्योंकि पूरा जो सप्लाई चेन था वर्ल्ड का वो डिपेंड था china पे, सारी मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज यहाँ पर थी, इसलिए यहाँ से सामान बन के बाहर जाता था, तो इस वजह से सारी कंट्रीज पे इसका असर पड़ा है। तो ये तो एक दो रीजन है, इसके अलावा और भी ऐसे कई रीजन है जिसकी वजह से जितनी भी कंपनीज है उनका मानना है कि पूरी तरीके से china पे डिपेंड होना ठीक नहीं है लॉन्ग टर्म के लिए। और कंट्रीज की अगर हम लोग बात करें तो वो तो ये बात बहुत पहले से कह रही है, इसीलिए सारी companies China plus one strategy पे बात कर रही है कि ठीक है china में एक मैन्युफैक्चरिंग प्लांट रहेगा, इसके अलावा एक मैन्युफैक्चरिंग हम प्लांट हम लोग लगाएंगे china के अलावा कहीं और भी, ताकि अचानक से अगर कुछ हो china पे जिसकी वजह से china में जो प्लांट है उससे प्रोडक्शन करने में दिक्कत आए तो हम लोग बाकी जगह से अपना प्रोडक्शन बढ़ा देंगे और इस, इसकी वजह से हमारा जो प्रोडक्ट का सप्लाई है उस पर असर नहीं पड़ेगा। और ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इस स्ट्रेटेजी का जो सबसे ज्यादा फायदा मिलेगा वो मिलेगा साउथ ईस्ट एशिया कंट्री हो गई या फिर यूरोपियन यूनियन हो गया या फिर मैक्सिको हो गई, इस तरह की कंट्रीज को। india को भी वन ऑफ the countries देखा जा रहा था जो कि इससे फायदा उठा सकता है और थोड़ा बहुत फायदा india को हुआ भी है। जैसा कि आईफोन का हम लोग बात कर ले, फॉक्सकॉन जो कंपनी है वो सबसे ज्यादा आईफोन का प्रोडक्शन करती थी, वो धीरे धीरे हर साल india में जो उसका प्रोडक्शन प्लांट है उससे प्रोडक्शन बढ़ा रही है। लेकिन इसके बाद भी india का इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड इशू हो गया या फिर बाकी स्ट्रक्चर इशू जो हो गया, उनकी वजह से कहा जा रहा है कि india को बहुत ज्यादा फायदा इसमें अभी नहीं मिलेगा। तो ये तो हो गया china plus one. इसके अलावा EU plus one यानी यूरोपियन यूनियन प्लस वन जो बात की जा रही है वो भी सेम चीज यही है। लेकिन यूरोप का क्या इशू है कि वहां पर लेबर लॉस बहुत स्ट्रांग है, इन्वायरमेंटल लॉस जो है वो बहुत स्ट्रांग है, लेबर कॉस्ट जो है वो ज्यादा है, इस वजह से जो कंपनीज है वहां पर प्रोडक्शन करना जो है वो महंगा पड़ता है। साथ ही साथ रशिया और यूक्रेन का जो इशू है उसकी वजह से रशियन गैस और ऑयल यूरोप को मिल नहीं पा रहा है और ओवरऑल ऑयल और गैस का जो प्राइस है वो बहुत ज्यादा हो गया है। इसी वजह से जो इंडस्ट्रीज ऑलरेडी वहां पर हैं यानी यूरोप में है, उनको शट डाउन करना पड़ा है अपनी मैन्युफैक्चरिंग को। तो यूरोप के केस में जो रीजन है वो ये है। यही चीज हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन वो कहती हैं कि india जो है वो China plus one बनने को भी तैयार है, साथ ही साथ यूरोप प्लस वन भी बनना चाहता है india और इसके लिए पिच कर रहा है कि जो कंपनीज यहां से शिफ्ट करना चाहती हैं वो india में आके अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगा सकती हैं। इसके अलावा अमृत काल टर्म आप लोग बार बार सुन रहे होंगे, दरअसल ये कुछ भी नहीं है। लास्ट ईयर यानी पंद्रह अगस्त दो हज़ार बाईस को आप लोग को पता होगा कि india के इंडिपेंडेंस को पचहत्तर साल हो गए और इसीलिए एक इवेंट भी ऑर्गेनाइज किया गया था, आजादी का अमृत महोत्सव। उसी के बाद से यानी दो हज़ार बाईस के बाद से पंद्रह अगस्त दो हज़ार सैंतालीस तक का, यानी जब india के इंडिपेंडेंस को सौ साल हो जाएगा, तो इसके बीच का ये जो पच्चीस साल है इसको कहा जा रहा है अमृत का। कई लोगों का कहना है, यहाँ तक कि हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी भी ये कह चुके हैं कि ये जो पच्चीस साल होंगे ये india के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे और इन पच्चीस सालों में हम लोग देखेंगे कि india जो है वो वर्ल्ड का नेतृत्व करेगा। इसी चीज को सच बनाने के लिए गवर्नमेंट का एक बहुत बड़ा फोकस है जो हमारे डायस्पोरा है बाहर, जो कि अपने कामों में काफी ज्यादा सक्सेसफुल हो चुके हैं, काफी पैसा भी कमा चुके हैं, काफी ज्यादा एक्सपीरियंस गेन कर चुके हैं, उनको india के डेवलपमेंट में इंक्लूड किया जाए। उनके एक्सपीरियंस का या कैपिटल का या फिर बाकी चीज का इस्तेमाल करके india में बिजनेस हो गया या फिर या फिर बाकी इनिशिएटिव की तरह india की जो इकोनॉमी है उसको ग्रो किया जाए, जिसका बहुत ज्यादा फायदा मिल सकता है india को। क्योंकि जैसा कि मैंने आप लोग को बताया, इन लोगों के पास कैपिटल है, एक्सपीरियंस है और बाकी भी स्किल्स हैं, जिसके थ्रू ये india में अपना बिजनेस सेटअप कर सकते हैं आसानी से। इसके अलावा भी india का जो डायस्पोरा है बाहर, उसकी हम लोग इंपॉर्टेंस की बात करें तो एक तो हम लोग जानते हैं कि उस कंट्री से जहां ये लोग रह रहे हैं वहां से रिलेशनशिप बिल्डअप करने में ये लोग हमारी हेल्प कर सकते हैं। दूसरा मैं अगर आप लोग को बताऊं तो दो हज़ार बाईस के साल में अकेले ही सौ बिलियन का सौ बिलियन यू एस डॉलर india में आया है सिर्फ इस डायस्पोरा की वजह से। यानी दो हज़ार बाईस में सौ बिलियन यू एस डॉलर का रेमिटेंस आया है india में। पिछले साल से यानी दो हज़ार इक्कीस के मुकाबले ये बारह परसेंट ज्यादा है। दो हज़ार इक्कीस में नवासी पॉइंट चार बिलियन यू एस डॉलर का जो रेमिटेंस था वो india में आया था। और रेमिटेंस के मामले में india जो है वो सबसे नंबर वन पे है। इसके बाद आप लोग को मिलेगा मैक्सिको। और एक चीज मैं चाहता हूं आप लोग यहाँ पर देखो, जो india का है वो सौ बिलियन रेमिटेंस आया है india में, मैक्सिको में जो रेमिटेंस आया है पूरे साल में वो आया है साठ बिलियन का। तो चालीस बिलियन का डिफरेंस है फर्स्ट पोजीशन और सेकंड पोजीशन में। यही चीज बताती है कि india का जो डायस्पोरा है वो कितना ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है हमारी इकोनॉमी में। जो पैसा ये लोग भेजते हैं रेमिटेंस के रूप में अपनी फैमिली को, ये अकेला तीन परसेंट का कंट्रीब्यूशन देता है हमारी जी डी पी में। और इसीलिए ये कहना बहुत हद तक ठीक है कि india का ये जो डायस्पोरा है ये बहुत बड़ी ताकत है india की। इन सब के अलावा निर्मला सीतारमन जी ने india का जो बढ़ता हुआ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है उसके बारे में भी बताया है, उसके बारे में भी बताया अपनी स्पीच में। इनका कहना है कि आज के टाइम में पंद्रह में से चौदह डायमंड जो कि बिकते हैं मार्केट में, उनकी पॉलिशिंग या फिर कटिंग जो होती है वो india में ही हुई होती है। उसके अलावा लॉकहीड मार्टिन का ये जो india में इनिशिएटिव है उसकी बात बात करती है। दरअसल रिसेंटली लॉकहीड मार्टिन ने टाटा के साथ मिलकर एक एफ सिक्सटीन जो फाइटर जेट होता है उसके विंग्स बनाने का जो प्रोडक्शन सेटअप फैसिलिटी है वो सेटअप करने की बात की है हैदराबाद में। इसके अलावा ये एयरबस का एग्जाम्पल देती है कि धोले धोलेरा में एयरबस एक प्लांट सेटअप कर रहा है मैन्युफैक्चरिंग के लिए। साथ ही साथ ये बताती है कि आज के टाइम में दो हज़ार चिप्स जो है वो डिजाइन किए जाते हैं india में। तो ये सब चीज ये कहती हैं अपने स्टेटमेंट में और वाकई ये काफी पॉजिटिव न्यूज है india के मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लिए या फिर india की इकोनॉमी के लिए ही कह लीजिए, क्योंकि अगर आप लोग देखोगे ना तो सर्विस सेक्टर तो अपना ठीक है, हमारा जो I T sector है वो काफी ज्यादा स्ट्रांग है, विदेशों में ये अपना प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करता है, इसमें उतनी ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है। इसके अलावा एग्रीकल्चर सेक्टर की हम लोग बात करें तो उसमें भी कुछ इश्यूज हैं, लेकिन वो मेन रुकावट नहीं बना है हमारी जो इकोनॉमी है उसके लिए। हमारी जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है उसमें जो मेन रुकावट है वो बना है हमारा लैक ऑफ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। और एग्रीकल्चर सेक्टर में भी जो इशू है ना वो भी इसी से जुड़े हुए हैं, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का ना होना ही एक कारण है कि india की जो जी डी पी है वो तो ग्रो कर रही है, लेकिन उस ग्रोथ के साथ जो जॉब्स क्रिएट होनी चाहिए india में वो नहीं हो रही है। I T sector में क्या होता है कि उतने ज्यादा ह्यूमन रिसोर्स की जरूरत नहीं होती और जो जरूरत होती है वो काफी ज्यादा स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स की जरूरत होती है, जबकि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो होता है ये जॉब्स प्रोवाइड करता है एक ये जॉब्स प्रोवाइड करता है लो स्किल या फिर मिड स्किल जो वर्कर्स होते हैं उनको। और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ना होने की वजह से जॉब्स है नहीं, जिसकी वजह से एग्रीकल्चर में हम लोग को देखने को मिलता है कि डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट है, यानी कि जिन लोगों की जरूरत नहीं भी है वो भी उसी काम में लगे हुए हैं। पंद्रह परसेंट का कंट्रीब्यूशन देती है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर हमारे जी डी पी में और बारह परसेंट जो वर्कफोर्स है उनको एम्प्लॉयमेंट देती है। अगर india की जो अनएम्प्लॉयमेंट का इशू है उसका अगर हम लोग सॉल्यूशन चाहते हैं तो मेन प्रॉब्लम जो है वो यही चीज है, यहाँ पर छुपी हुई है मेन प्रॉब्लम। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को हम लोग अपना बढ़ाना होगा, तभी जाके जॉब्स क्रिएट होगी, तभी जाके लोगों की जो जो लोगों का अनएम्प्लॉयमेंट का इशू है वो सॉल्व होगा। इन्हीं सब चीजों को देखते हुए रिसेंट में गवर्नमेंट ने काफी ज्यादा स्टेप्स लिए हैं इसको सुधारने के लिए, जैसे कि एस ई जेड क्रिएट होना, मेक इन india कैंपेन शुरू किया गवर्नमेंट ने, पी एल आई स्कीम हो गई गवर्नमेंट की, जिसके अंदर जो कंपनीज है वो प्रोडक्शन अपना बढ़ाती हैं तो इसके लिए गवर्नमेंट खुद उनको सब्सिडी प्रोवाइड करेगी। फिर बजट सपोर्ट देना, जैसे कि दो हज़ार बाईस और तेईस के बजट में दो हज़ार चार सौ तीन करोड़ रुपए का अनाउंसमेंट किया गया इलेक्ट्रॉनिक एंड I T hardware को मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, और साथ ही साथ सात सौ पचास करोड़ से ज्यादा का अनाउंसमेंट किया गया था फेम india प्रोग्राम के लिए। फेम india प्रोग्राम आप लोग जानते होंगे कि इलेक्ट्रिक व्हीकल जो है उसको फास्ट अडॉप्ट करने के लिए ये प्रोग्राम लाया गया दो हज़ार पंद्रह में। अब देखो है क्या ना कि india के पास हम लोग को पता है कि बहुत बड़ा पॉपुलेशन है। अभी ये बताया जा रहा है कि कुछ महीनों के अंदर ही india china को पछाड़ के मोस्ट पॉपुलस कंट्री बन जाएगा वर्ल्ड में। साथ ही साथ हमारा हमारा जो मिडिल क्लास बेस है वो बहुत ज्यादा है, जहां से मेन डिमांड आती है, इसलिए हमारा जो डोमेस्टिक कंजम्पशन है वही बहुत ज्यादा है। उसके अलावा ये जो गवर्नमेंट सपोर्ट दे रही है मैन्युफैक्चरिंग में वो अलग से है। तो इन सब रीजंस की वजह से ये जो कंपनीज है ये अगर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाती हैं india में तो इसमें इन्हीं का फायदा होगा। ये सब फायदे तो मिलेंगे ही इन कंपनीज को। इसके अलावा india में आर एन डी हो गया या फिर इंडस्ट्री फोर पॉइंट ओ की ओर भी हम लोग काफी अच्छा प्रोग्रेस कर रहे हैं। ये इंडस्ट्री फोर पॉइंट ओ है क्या? दरअसल देखो, जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी लगाई गई थी वो लगाई गई थी एटीन सेंचुरी में। इस टाइम पे जो मेन टेक्नोलॉजी थी वो वो थी वाटर या फिर स्टीम के थ्रू एनर्जी जनरेट करने की, यानी कि इसके थ्रू एनर्जी जनरेट किया जाता था, फिर उसको मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता था और इसके थ्रू फिर प्रोडक्शन किया जाता था। उसके बाद फिर नाइनटीन सेंचुरीज के एंड में इलेक्ट्रिसिटी हो गया, स्टील का यूज हो गया, मास प्रोडक्शन हो गया, इस तरह के फीचर्स थे वो होने लगे इंडस्ट्री में। इसको कहा जाता है इंडस्ट्री टू पॉइंट ओ। उसके बाद ट्वेंटी सेंचुरी के एंड में क्या हुआ, इंडस्ट्रीज में ऑटोमेशन देखने को मिला, रोबोटिक्स हो गया या फिर बाकी तरीके से जो मशीन्स थी वो ऑटोमेटिकली काम करने लगी, केवल एक बार उनको जो प्रोग्राम था वो देना पड़ता था। इसको इंडस्ट्री थ्री पॉइंट ओ कहा जाने लगा। इसके बाद जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है ना, इसमें इंडस्ट्री फोर पॉइंट ओ की बात की जा रही है, जिसमें आई ओ टी यानी इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो गया, ए आई हो गया, साइबर फिजिकल टेक्नोलॉजी का यूज हो गया, इस तरीके के फीचर्स हम लोग को देखने को मिलेंगे। ऐसा कहा जा रहा है कि हर मशीन एक दूसरे से कनेक्टेड होगी, हर फैक्ट्रीज एक दूसरे से कनेक्टेड होगी, सारे डाटाज को देखते हुए ये पूरी फैक्ट्री मशीन हो गई, ये सब मैनेज किया जाएगा। तो जिस तरीके से सिम में होता है ना फोर जी फाइव जी, इसी तरीके से इंडस्ट्रीज में भी होता है industry two point O, three point O, four point O. तो इसमें भी ये बताया जा रहा है कि india जो है वो इंडस्ट्री फोर पॉइंट ओ की ओर प्रोग्रेस कर रहा है। हमारे यहाँ जो ये सब फीचर्स है जो इंडस्ट्री फोर पॉइंट ओ होना चाहिए, इसमें काम ऑलरेडी हो रहा है। इसका फायदा भी ये सब कंपनीज उठा सकती है। अब india के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम लोग बात करें ना, तो दरअसल होता क्या है कि लैक ऑफ मैन्युफैक्चरिंग होने की वजह से हमारी जो पॉपुलेशन है वो तो बहुत ज़्यादा है, तो उनकी जो डिमांड है वो भी ज़्यादा है, लेकिन हमारे पास जो मैन्युफैक्चरिंग है वो नहीं है। इसकी वजह से हम लोग का जो इम्पोर्ट है उसको हम लोग कम नहीं कर सकते। भाई लोगों की जो ज़रूरत का सामान है वो तो उनको प्रोवाइड करना ही पड़ेगा। इसी वजह से हमारा जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है वो वो बहुत ज़्यादा नेगेटिव रहता है और देश के अंदर से पैसा बहुत ज़्यादा बाहर जाता है। और बात से बात सिर्फ बैलेंस ऑफ पेमेंट की नहीं है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्ट पर डिपेंड होने की वजह से बहुत जगह पे हम लोग को प्रॉब्लम आ सकती है। जैसे कि हम लोग ने यूरोप में क्या देखा कि यूरोप जो है वो बहुत ज्यादा डिपेंडेंट था रशिया पे अपनी एनर्जी के लिए, और इसीलिए जब रशिया ने यूक्रेन पे अटैक किया तो कोई कॉन्क्रीट एक्शन पूरा यूरोप मिलके भी नहीं ले सका रशिया के अगेंस्ट में। और उल्टा जब यूरोप ने लेने की कोशिश की रशिया पे तो इसका असर पड़ा पूरे वर्ल्ड पे और यूरोप पे खुद, क्योंकि बहुत ज्यादा ये लोग डिपेंडेंट थे रशिया गैस पे। इसीलिए ऐसी सिचुएशन ना क्रिएट हो और हमारी जो इंपोर्ट पे डिपेंडेंस है उसको कम करने के लिए जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है उसको बढ़ाने की जरूरत है india में। और हाल में इसके लिए स्टेप लिए भी गए हैं जो कि मैंने आप लोग को बताया। धीरे धीरे मैन्युफैक्चरिंग हमारा बढ़ भी रहा है और हमारा जो ट्रेड है उसके लिए उसको लेके भी कुछ पॉजिटिव न्यूज आई है हाल में। जैसा कि देखा गया है कि नवंबर दो हज़ार बाईस में china से जो ट्रेड है india का वो था seven point six five billion का, और लास्ट ईयर इसी महीने में ये था अराउंड एट बिलियन से ऊपर का। तो china से जो इम्पोर्ट है वो कम हो रहा है, डिपेंडेंस china पे कम हो रही है, तो वो अच्छी न्यूज है। लेकिन बैड न्यूज यहाँ पर यह है कि ओवरऑल अगर हम लोग नवंबर की बात करें पूरी वर्ल्ड से जितना हम लोग ट्रेड करते हैं तो वो लास्ट ईयर के वो लास्ट ईयर के कंपेरिजन में बढ़ा ही है। लास्ट ईयर था ये तिरेपन पॉइंट दो बिलियन का और इस साल नवंबर में ये था अट्ठावन पॉइंट दो तीन बिलियन का। तो इसको भी देखने की जरूरत है। और वाकई जो आत्मनिर्भर की बात की जा रही है india में, उस वो आत्मनिर्भरता डेवलप करने की जरूरत है india को। उसके अलावा china में कोविड हो गया या फिर बाकी china के इशू की वजह से पूरे वर्ल्ड की सप्लाई चेन पर जो असर पड़ा है उस पर बहुत पॉजिटिव रोल प्ले कर सकता है india. अभी हाल में ही प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने ये कहा है कि वर्ल्ड जो है वो india की तरफ देख रहा है कि india प्रोवाइड करेगा सप्लाई चेन स्टेबिलिटी को, और इसके लिए इनने फोर आई प्रिंसिपल जो है उसकी बात की है, जिसका मतलब है infrastructure, investment, inclusion and innovation. तो वाकई इस चीज में india अपना रोल अदा कर सकता है और इसको करना भी चाहिए, जिसका फायदा हम लोग को खुद भी होगा। बाकी इस वीडियो को मैं यहाँ करता हूँ खत्म। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.